रॉक के आने से दिमाग का दही वैसे ही हो चुका है कि इतने सारे अलग अलग जो स्टोरी लाइन के एंगल हैं वो हमारे सामने आ चुके हैं। थोड़ी सी दिमाग की दही मैं आपकी और करना चाहता हूँ। जो हमने बैड ब्लड के बाद देखा था, मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ने नहीं दिखाया, मैंने इससे पहले वाली वीडियो में, दिन वाली वीडियो में कवर किया वो जो हुआ था, जो ट्रिपल एच ने भी ट्वीट किया उसके बाद कि जो रॉक और कोडी रोड्स के बीच हुआ इंटरनली हम उस मैटर को सुलझा रहे हैं। तो क्या इसके पीछे द रॉक का हाथ है? बहुत सिंपल सा रीजन है इसके पीछे। अब तक कोडी रोड्स पे हमला नहीं किया था केविन ओवंस ने, वो भाईचारा निभा रहे थे, लेकिन जैसे ही रॉक आए तो क्या है, रॉक के कहने पर केविन ओवंस का किया है, क्या रॉक ने पटा लिया केविन ओवंस को कि वो जाके उनके ऊपर अटैक करें? एंड अगर आप इसको एक और चीज से लिंक करके देखो कि ट्रिपल एच ने भी ट्वीट किया, तो यानी कि उनको भी एक ऐसी चीज दिखी है जो कि उनकी कंपनी में नहीं होनी चाहिए। और वो अथॉरिटी पावर स्ट्रगल के लिए हमने थोड़ा सा टीज पहले भी देखा था जब ट्रिपल एच ने बोला था कि कोई भी बंदा आके ऐसा बोल सकता है, लेकिन उसको ये समझना पड़ेगा कि अभी जिस बंदे का चेहरा तुम देख रहे हो उसके बिना चीजें यहां पर होती नहीं है। तो इस तरीके से दो दो स्टोरी चल जाएंगी यहाँ पर कि रॉक के कंट्रोल लेने की और ट्रिपल एच के साथ उनके वो पावर स्ट्रगल की, और साथ में कोडी रोड्स के ऊपर अटैक हुआ तो भाई उनसे तो रॉक का लिंक है ही। तो ऐसे करके डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पे एक और खिचड़ी पका सकते हैं। देखो बहुत ऐसा नहीं है कि लॉजिकल है ये, बहुत हद तक इसके होने का चांस भी अगर स्टोरी लाइन के हिसाब से देखे, बट अगेन क्या कितने सारे एंगल्स में रॉक का यूज डब्ल्यू डब्ल्यू करेगी वो भी देखना होगा, क्योंकि ऐसे तो वो हर स्टोरी लाइन में घुस जाएंगे, बट उससे डेफिनेटली डब्ल्यू डब्ल्यू का तो फायदा होगा। बता रहा आपको कैसा लग रहा है आपको, क्या आप ऐसे होते हुए इस चीज को देखना चाहोगे? क्योंकि वो हुआ भी टीवी पे नहीं, वो इस तरीके से हुआ कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने उसको दिखाया भाई हमारी मर्जी उर्जी के बिना हुआ है, तो शायद फिर रॉक इन सारी चीजों के पीछे हो सकते हैं। और वेलकम है आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के आज के दूसरे एडिशन में। तो भाई बहुत सारी चीजें चल रही है यार आजकल। सबसे पहले तो मैं आपको यही बता देता हूँ, अभी आया जस्ट अभी से कुछ घंटे पहले ही क्राउन जूल का जो ऑफिशियल डब्ल्यू डब्ल्यू का पोस्टर है वो निकल के आ चुका है। क्या कल की रॉयस ने स्पॉइल कर दी है? गुंथर और कोडी रोड्स को फीचर किया है यहाँ पे, जो कि अभी चैंपियंस हैं, और साथ में नाया जैक्स एंड लिव मॉर्गन को। अभी कल होने वाला है मंडे नाइट रॉ में गुंथर वर्सेस सैमी ज़ेन का मैच। एंड ऐसा भी हो सकता है कि जब तक आप मुझे ये बोलते हुए सुन रहे हो क्या पता रॉ हो भी चुकी होगी अगर आप कल सुबह नौ दस बजे के आसपास इस वीडियो को देख रहे हो तो, वैसे तब तक तो रिव्यू भी आ ही जाएगा। तो अब कहानी है कि ये स्पॉइल हो गया, लेकिन ऐसा भी हो सकता है क्या पता डब्ल्यू डब्ल्यू दिखाना चाह रहे हो कि भाई नहीं नहीं गुंथर के पास ही रहेगा टाइटल, तो फिर वो उसको घुमा के देख सकते हैं ऐसे, या इसको पोस्टर को चेंज भी कर सकते हैं, कौन सा पोस्टर चेंज नहीं हो सकता। बट क्राउन जूल का ये ऑफिशियल पोस्टर आ गया है। और साथ में जैसे हम कह भी रहे थे भाई पहली बार, पहली बार तो नहीं दिसंबर में ऐसा पता नहीं, हाँ हुआ तो नहीं ऐसा कि कोई शो ना डब्ल्यू डब्ल्यू करे, क्या प्रीमियम लाइव इवेंट नहीं होगा, लेकिन अब ये चीज़ बिल्कुल हट चुकी है। उस समय थोड़ा सा कंफ्यूजन था मेरे दिमाग में कि वो जो सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट है वो क्या प्रीमियम लाइव इवेंट है या फिर वो लाइव इवेंट है। बट मैंने आपसे ये तो बोल दिया था कि लाइव इवेंट का थोड़ा सा बढ़िया वाला वर्जन है वो, आई थिंक मैंने उसको प्रीमियम लाइव इवेंट ही बोल दिया था, लेकिन सही में डब्ल्यू डब्ल्यू इसको प्रीमियम लाइव इवेंट ही मान रही है जो डब्ल्यू डब्ल्यू ने करंटली लिस्ट किए हुए है। ये डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से ही ग्राफिक आया है जहां पे चौदह दिसंबर को सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट को दिखा दिया। और मैं आपको बता देता हूं कि इसको प्रीमियम लाइव इवेंट की लिस्ट में डाला है और इसको अब थोड़ा ज़्यादा बड़ा शो कंसिडर करना, क्योंकि जो मैंने बातें इसके पीछे अब तक सुनी है, कुछ ऐसा सुनने में आ रहा है कि बहुत ज़्यादा डब्ल्यू डब्ल्यू इसको बड़ा शो बनाना चाहती है पुराने टाइम की वो सिग्निफिकेंस को देखते हुए। तो अगर वैसा कुछ है तो फिर इस वाले शो से भी बहुत सारी चीज़ें एक्सपेक्ट कर सकते हो। जैसे बैड ब्लड था, अब ये पुराने वाले शो को वापस लेके आए हैं, पहले बहुत सालों से हुआ नहीं हुआ नहीं था और अब हुआ तो देख लो बैड ब्लड में क्या बम फोड़ा डब्ल्यू डब्ल्यू ने। कल की रॉ के लिए कुछ ऑफिशियल चीज़ें कुछ अनाउंसमेंट के साथ भी आ गए हैं। तो सेथ रॉलिंस कल शो पर होने वाले हैं, एडम पियर्स ने बता दिया। बाकी कल तो दो बड़े मैचेस भी हैं, गुंथर और सैमी ज़ेन वाला वो तो बता ही दिया, और जे ऊसो और एक्जेवियर वुड्स का भी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मैच होगा। अब देखो यहाँ से पूरी तैयारियों में लग गए हैं, क्राउन जूल, उसके बाद सर्वाइवर सीरीज, उसके बाद वो सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट, उसके बाद रॉयल रंबल। तो अब यहाँ से जो सीन है वो बड़ा डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए वैसे भी स्मूथ रहेगा। और हमेशा डब्ल्यू डब्ल्यू अगले वाले शो के लिए चीज़ें अब बिल्ड नहीं करती है, वो कई बार अगले से अगले के लिए भी करती है। तो कल की रॉ उस हिसाब से इंपॉर्टेंट होगी। एंड देखते हैं सीएम पंक और ड्रू मैकेंटायर के बारे में कल क्या होता है। वैसे चांस ज्यादा है कि शायद कल दोनों में से कोई होगा नहीं शो पर। ये बैड ब्लड में आपने देखा होगा ना, वो रकेल रॉड्रिगेज ने बड़े अजीब तरीके से लिव मॉर्गन को सब कुछ मैच वैच खत्म हो गया, बेल बज गई, उसके बाद भी उन्होंने रिया रिप्ली के ऊपर उनको गिराया था पिन करने के लिए। तो भाई यहाँ पे कुछ उसी पॉइंट पर प्लान्स में स्क्रिप्ट में चेंज करना पड़ा। तो हुआ कुछ ऐसा सा फाइटफुल बताते हैं कि रेफरी की क्योंकि आंखों के सामने ही ऐसा हुआ, उनको लगा कि भाई रकेल रॉड्रिगेज ने मार दिया, तो फिर उनके हिसाब से उस मैच को वहां पर डिस्क्वालिफिकेशन में एंड करना सही उनको लगा, बजाय इसके जो ओरिजिनल प्लान था। क्योंकि फिर वो ऐसा लगता कि भाई रेफरी ने ये क्यों नहीं देखा, रेफरी ने वो क्यों नहीं देखा। तो इस वजह से जो प्लान है वो कुछ ऐसा था कि रकेल रॉड्रिगेज आके हेल्प करेंगे लिव मॉर्गन की इस मैच को जीतने के लिए, लेकिन एंड वैसा हुआ नहीं। हुआ ऐसे कि रेफरी ने ही उसको डिस्क्वालिफिकेशन में एंड कर दिया। तो इसलिए रकेल रॉड्रिगेज को लगा कि उन्होंने तो अपना काम ही कर रही थी, लेकिन फिर उनको रियलाइज हुआ भाई ये तो मैच पहले ही खत्म हो गया। वैसे जितना मैं देख रहा हूँ रिएक्शन कुछ खास रकेल रॉड्रिगेज को मिला नहीं है, लोग ऑलरेडी आते के साथ ही अगेंस्ट हो चुके हैं स्टोरी के। बट मेरे ख्याल से तो सही है अगर अभी इसको सही से बुक करें कि लिव मॉर्गन को जरूरत है एक हट्टी कट्टी बंदी की रिया रिप्ली के सामने, तो वो पर्पज यहाँ पे ऐसे सॉल्व हो सकता है। बैड ब्लड के बाद जो वॉइस ऑफ रेसलिंग की वीडियो मैंने बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि जो वो विक्टोरिया है, वो जो ब्रेसलेट जिन्होंने बनाया था उनको भी सीएम पंक ने अपने हाथों से ब्रेसलेट बना के दिया, बट एक और ब्रेसलेट इस विक्टोरिया ने सिर्फ सीएम पंक को दिया और एग्जैक्ट वही ब्रेसलेट है जो कि टूटा था। इस फोटो में लोगों ने कैप्चर कर लिया कि अरे सीएम पंक ने तो ब्रेसलेट पहना है, तो इन्होंने कंफर्म करके बताया, क्लियर करके बताया कि मैंने ही ये जो ब्रेसलेट है वो सीएम पंक को बना के दिया, ये ओरिजिनल वाला नहीं है। और इस बार मैंने सीएम पंक को बोला भी है कि इसको घर पर ही रखना तो ज़्यादा बेटर रहेगा, और सही बात भी है क्योंकि अगर कहीं फिर से ड्रू मैकेंटायर ने इसको देख लिया तो हम कह तो रहे हैं कि फ्यूड खत्म हो गई, ये शायद फिर से शुरू हो जाएंगे ड्रू मैकेंटायर। अब दो बात मैं आपको बताता हूँ, दोनों ही बहुत अनफॉर्चुनेट और सैड हैं। ब्रॉन स्ट्रोमैन के बारे में कंफर्मेशन आ चुकी है कि सच में उनका जो ग्रोइन है वो टूट फूट चुका है, और इस वाली ये जो प्रॉब्लम उनके साथ हुई है, जो कंडीशन है, जो इंजरी है, इसकी वजह से जितना मैंने पास में सुपरस्टार्स को देखा भाई तीन चार महीने तो ये लगा देते हैं आराम से इसको रिकवर करने के लिए, और ये भी देखना होता है उसमें कि वो कितना सिवियर है, कितना ज़्यादा वो जो हिस्सा है वो टॉर्न हुआ है। तो अब इतने टाइम के लिए आप Braun Strowman को गायब ही समझ सकते हो, स्पीडी रिकवरी भी होगी तो फिर भी थोड़ा अच्छा खासा टाइम ऐसा लग रहा है यहाँ पे लग सकता है। और बहुत बेकार टाइम पे हुआ भाई ये, जब Braun Strowman को इतने सालों में दोबारा से मोमेंटम मिला तो उनकी हालत ये हो गई। और दूसरी चीज़ एजे स्टाइल्स के बारे में है, हम स्मैकडाउन में ही बात कर रहे थे, वो वापस आए हैं और जिस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू इसको दिखा रही थी वो लग ऐसा रहा था कि जैसे कि वो स्टोरी लाइन का ही पार्ट है। लेकिन अब कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं, ये स्पेकुलेशन नहीं है, रिपोर्ट्स हैं ये कि सच में एजे स्टाइल्स को वहां पर कुछ प्रॉब्लम हुई है और वो एंगल डब्ल्यू डब्ल्यू ने दिखाया तो है वैसे, लेकिन शायद उसके पीछे पर्पस मतलब पर, शायद हो सकता है स्टोरी लाइन में यही दिखाना हो कि एजे स्टाइल्स को हम ऐसे करके दिखा देंगे, लेकिन सच में शायद उनके साथ कुछ प्रॉब्लम हुई है वहां पे, ऐसा रिपोर्ट्स बता रही है। तो देखो ये Braun Strowman वाला तो क्लियर ही है, लेकिन एजे स्टाइल्स के ऊपर कंफर्मेशन अभी पूरा नहीं है मैं ये बोलूंगा। लेकिन जो मुझे लग रहा था कि भाई ये तो स्टोरी ही है, ऐसा शायद लग नहीं रहा। और भाई इससे बकवास और क्या ही होगा यार, एक, एक तो इतने टाइम बाद ट्रिपल एच ने सोचा कि कुछ करते हैं एजे स्टाइल्स के साथ और आते ही तो ये मतलब शुरू होते ही खत्म हो रहा है। अगर आप उस प्लेटफॉर्म पे एक्टिव हो जहां पर सबसे ज्यादा आग लगती है, मैं बात कर रहा हूं एक्स की या फिर Twitter की, तो वहां पे एक जो बात है वो हमेशा से ही रह रह के छिड़ जाती है कि ट्रिपल एच जो है रेसिस्ट हैं, वो कलर में जो है ऐसे देखते हैं, इस सुपरस्टार को ऐसे देखते हैं। तो भाई बैड ब्लड के इवेंट में पूछ ही लिया उनसे कि तुम ऐसा क्रिटिसिज्म हो रहा है इस चीज़ के ऊपर क्या बोलोगे, तो ट्रिपल एच ने साफ साफ बोल दिया भाई, उन्होंने बोला मैं कलर को भी नहीं देखता, मैं नेशनैलिटी को भी नहीं देखता, मैं आदमी या औरत को भी नहीं देखता, मैं टैलेंट को देखता हूँ, मैं उस हिसाब से देखता हूँ कि जो चीज़ ज़्यादा अच्छी है, जो जो स्टोरी लाइन के ऊपर उनका सारा फोकस है, ना कि इस चीज़ के ऊपर कि भाई किसका कलर कैसा है या कोई बंदा कहाँ से बिलोंग करता है। ऐसा ट्रिपल एच का कहना है। हर किसी के फेवरेट होते हैं वैसे, और वो ट्रिपल एच के भी होंगे ही और विंस मैकमैहन के भी रहे हैं। लेकिन मैंने एक चेंज तो देखा है भाई, जिस तरीके से ट्रिपल एच एनएक्सटी में सुपरस्टार्स को बुक करते थे, अब मेन रोस्टर में आके उन्होंने वही टिपिकल बुकिंग छोड़ी है, क्योंकि उनको भी शायद समझ में आ गया कि चलो एनएक्सटी एक तरीका होता है सुपरस्टार्स को बनाने का और मेन रोस्टर तरीका होता है पैसे बनाने का। वो एक जंप होता है जो कि लेना पड़ता है, और ट्रिपल एच ने वो ले लिया क्योंकि उनके जो फेवरेट्स है जो एनएक्सटी के टाइम पे हुआ करते थे, आजकल अगर आप उनकी बुकिंग देखते हो तो आप लोग समझ पा रहे होगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, जो कि जरूरी भी था। और I think जब रॉक और निक खान जैसे बंदों के साथ बैठेंगे तो वो जो ट्रिपल एच की पैशनेट प्रोफेशनल रेसलिंग फैन वाली साइड है वो कहीं ना कहीं छोड़ के बिजनेस वाला दिमाग भी आ जाता, तो फिर वो चीजें उस हिसाब से चलती हैं। बैड ब्लड से पहले जो स्मैकडाउन हुआ था वहां पे आपने एक चीज नोटिस करी कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने बहुत सारे मैचेस डाले उस तरीके के, जैसे डम्पस्टर मैच उन्होंने डाला, लैडर मैच उन्होंने डाला, और इवन डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक ट्वीट भी किया था कि कैसे रेसलिंग वाले मैचेस जो है ज्यादा फीचर हो रहे हैं। और इसके बारे में रिपोर्ट ये आई है कि डब्ल्यू डब्ल्यू का अब ये फॉर्मेट रहने वाला है कि प्रीमियम लाइव इवेंट से पहले वो ऐसा करेंगे कि जो शो होगा उस पर थोड़ी ज्यादा हैवी रेसलिंग टाइप उसको मैच बनाएंगे, और ये डब्ल्यू डब्ल्यू का तरीका होगा शोज को बिल्ड करने का। जबकि इससे पहले क्या होता था, हम गो होम शो के लिए ऐसे देखते थे कि हाँ भाई ठीक है अब तो गो होम शो इसमें क्या ही करेंगे, सब कुछ तो हो चुका है। लेकिन अब डब्ल्यू डब्ल्यू का इसको देखने का थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज हुआ, तो एक्सपेक्ट कर सकते हो कि रॉ और स्मैकडाउन जो कि होंगे पीएलई से पहले, उसमें भी रेसलिंग के ऊपर थोड़ा ज्यादा फोकस होगा। शायद ऐसे कि भैया रॉ स्मैकडाउन में देख लो ऐसा ऐसा है, अब इसका जो फाइनल तुमको है आउट, मतलब फाइनल जो मजा मस्ती है वो पीएलई में मिलेगी। फिर बैड ब्लड के मेन इवेंट में रॉक तो वन टू थ्री करके चले गए, लेकिन उस वन टू थ्री का मतलब क्या है, मतलब क्या रॉक उससे कहना चाह रहे हैं? अगर आप पूरे टाइम में देखो तो दो ढाई मिनट के अंदर ही रॉक वहां पे थे और उसी चीज़ ने सबसे ज़्यादा बज़ क्रिएट किया। तो देखो मैं सारी एक एक बातें आपको बताता हूँ कि पॉसिबली उनके मतलब क्या हैं। सबसे पहला वन टू थ्री एक सिंपल सी टर्म होती है जो हमने पहले भी डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत यूज होते हुए देखा कि वन टू थ्री करूंगा और मैं तुझे हरा दूंगा, और ये बात वो रोमन रेंस के लिए भी कह रहे हैं, वो बात ये कोडी रोड्स के लिए कह रहे हैं। दूसरी चीज़ वन टू थ्री का मतलब है रॉक ने कोडी रोड्स को ऑलरेडी पिन किया है, क्योंकि रॉक ने बोला था सबसे पहले आके वो कोडी रोड्स से भिड़ेंगे, तो वो याद दिलाना चाह रहे हैं कोडी रोड्स को कि भाई तेरा तो वन टू थ्री मैं पहले ही कर चुका हूँ। तीसरे वन टू थ्री का मतलब है वन टू थ्री का मतलब है Roman Reigns, Cody Rhodes and Jimmy Uso, जो कि उस टाइम पर रिंग में खड़े थे। वो कह रहे हैं तीनों तुम खड़े हो यहाँ पे, तीनों को मैं बजाऊंगा तो बचने कोई नहीं वाला। और जो फाइनल वन टू थ्री है उसका मतलब है वन टू थ्री के भी कितने मतलब निकालने पड़े, सोचा नहीं था ऐसी इस तरीके से बात करनी पड़ेगी। और वो है वन टू थ्री जो रेसल वोट्स का एक ट्वीट भी है जिसमें वो वन टू थ्री वो भी लिख रहे हैं और साथ में उन्होंने फोर्टी वन लिखा हुआ है, जो कि ऑब्वियसली बता रहा है कि ये रेसलमेनिया के मैच की बात कर रहे हैं, ये ट्रिपल थ्रेट मैच की बात कर रहे हैं, the Rock versus Roman Reigns versus Cody Rhodes, क्योंकि पिछले कुछ साल में जो जिस तरीके से इन्वॉल्व हुए हुए हैं सारे सुपरस्टार एक साथ, ये एक ट्रिपल थ्रेट मैच भी एक डायरेक्शन हो सकती है। इसके बाद भी एक वन टू थ्री और बचता है और इसका मतलब है कि वन टू थ्री जैसे ही किया था, ऐसे नहीं किया था वैसे तो बड़ा कूल किया था, ऐसे ऐसे और उसके बाद ऐसे जो किया था, इसका मतलब है कि रॉक बोल रहे थे अब मेरा म्यूजिक बजा दो, अब मेरे जाने का टाइम आ गया, और इसका इससे ज़्यादा कोई मतलब है नहीं, ये भी एक रीज़न हो सकता है इसके पीछे। बाकी वो रॉक और रोमन रेंस की story line, political angle W W कैसे डालेगी, Spotify पर उसका एपिसोड बिल्कुल मिस मत करना भाई, स्क्रीन पर भी आपको दिख रहा होगा। ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।